अगला स्टेशन उद्योग भवन है नेक्स्टेशन इस उद्योग भवन नवास्कार मैं हूँ आपका हमसफर शम्मे नारण हमसफर इसलिए कहा क्योंकि कई बरसों से आप मेट्रो में मेरी आवास के साथ यात्रा कर रहे हैं आज मैं अपने ही जीवन की यात्रा का जिक्र करने जा रहा हूं इंडिया टाइम्स के साथ, आप त्यार हैं ना? पिशले 25 सालों से अमेरिका में रहने वाले मामाजी कह रहे हैं आप पिशले 25 सालों से अमेरिका में रहा हैं 2002 में इन्होंने ट्राल्स शुरू कर दिया जब ड्यमर्सी की मीटिंग चल रही थी डेली मेट्रो रेल कोपरिशन की जोनके चेर्मेन थे शेरीधरनजी शेरीधरनजी बैठे हुए उन्होंने सबने का उसे एवान बॉय रिड्स वेरी वेल, I like his voice and the girl Rini Kanna, she's also good तो उन्होंने का, sir, okay, we'll try their voice ये मेरे को सब बाद में मालूम पढ़ रहा हूँ सो आगे से, हमको दे भी नहीं पता था कि उसको बोला कैसे है कि अगला स्टेशन ये, पिछला स्टेशन, you know, दर्वाजे दाएं और खुलेंगे, बाएं और खुलेंगे, ये तमाम की जो चीज़ें होती थी सो इन्होंने से, उसने का, done तो उस ट्रेन पे लगाया गया अगला स्टेशन, हाउस खास है दर्वाजी, बाएं और खुलेंगे सो फ्रम देर, अफकोस दिली तो पूरा मेरा और रिन्नी के हिससे, प्लस प्रोडक्शन मेरी ही कमपनी करती है लखनव मेट्रू में आपका स्वागत है उसके बाद जो डिफरिंट स्टेट्स में और डिफरिंट कैपिटल्स में मेट्रो जैसे जैसे आती गई, उन्नका इधिस दे सेफिस्ट चॉइस जहां जहां हिंदुस्तान में मेट्रो चल रही है और उसमें हिंदी वॉइस है, या अंग्रेजी वॉइस है ये तो पक्काय के मेरी और रिन्नी की जाएगी हैदरबाद में मेरी हिंदी और उर्दू दोनों मेरी जाती है बहुत पुरानी बात है कोई चार पांच साल पहले की बात है मेरे भाई जर्मनी से आये थी मेरे साथ वो मेट्रो में चले गए और एक मा और उसका बच्चा बिलकुल सामने वाली सीट पर बैठे हुए और जैसे-जैसे मैं बोलता था में अगला स्टेशन जोर बाग तो बच्चा गाता था जोर बाग So he used to imitate me, every time he used to imitate me That was the best thing So and I was laughing and the first best thing he told Mamma एन अंकल के कितने मजे है ना गाडी में घूमते रहते हैं सबसे बड़ा मेरे जिंदगी में जो कीरतीमान मेरे लिए बना In a milestone was basically Metro I was born and brought up in Delhi only Studied here, did my schooling here My father was in army I opted for engineering When I was in third year The college was constructing an auditorium And they were installing the audio system in the auditorium So he said to have the audio check We must call someone on the microphone An American that was on the CD He was installing those tags So I faced the microphone and started saying Hello, what are you doing? So I started saying in Hindi Who is this guy? He is a Gora man So I started to take a look at him But my modulation was very good When I was saying something on the microphone This Gora got down from the ladder And he said wow what a voice you have So he said okay fine I am from Voice of America Why didn't you come to the studio? He said we are in USIS which is United States Information Service in Delhi He said American Library in Delhi It is still at Karzan Road Which is Kasturva Gandhi, Mark in Delhi He was there to receive me That was the best part His name was Mr. Flanagan He said okay fine you got to read something And this is known as audition I think there were two paras Maximum There are two paras He says start When I read out I could make out From the expressions of the people in the control room They were very happy So I came out And he says you know like What a voice you have We have already recorded it We have canned it And it is going to America now Because tonight this will be broadcasted also Woos So I started you know like I started selling both the booths College Recordings College जब में कमर्शाल्स कर रहा था तो उन दिनों में बहुत पुलर एक शो आता था सरप सांजी गुर्बानी देवोशनल प्रोगाम उन सिक्क गुरुग्रान साथ आत्मा दे सुखली टेक्सलर टीवी दे निर्माता पेशकारदे ने सरप सांजी गुर्बानी एन उसमें थोड़ा सा रिवर्ब डाल दिया जाता था इसी टाइम दूरण दूरदशन के तो जो आदमी दूरदशन की तरफ से आया था मुझे शूट करने उसने का यहर ऐसा है कि न्यूस की न कुछ ऑडिशन्स होने वाली हैं तो आप क्यों ही अप्लाई करते हैं? मैंने काया देखो मेरा तो कोई बैक्राउं इस तरह से हानी वाइस अवेरिका में काम किया है बड़ आम नाद प्रॉपर जर्नलिस्ट और 82 का वक्त है और एश्याड और प्रॉबली दियार लाइकली तो गो फर कलर रोल्सू ब्लाक इन वाइट जाता था था हूं दिनों मै सो मैंने 20 रुपे का एक पे और भरा वही बिचारे ने जमा करा दिया मुझे कॉल आती है उसके बाद सब आप देखिए कॉल में हमें सब को महां कम से कम मेरा ख्याल है कोई हजार आदमी तो होगा आसपास जो वह भी यू पढ़ते थे भारत के प्रधान मंत्री नेक्स्ट म मैंने कँ मेरा भी नंबर अब यही मुझसे ही होगा मेरा भी हूशर मैंने का भारत के प्रधान मंत्री में रुपकर ओर नहीं हो कहरें पढ़िया शुम्हतिंद्रा गांधी ने कहा कि ये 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 मैंने रोग दिया फिर दो बोलें नहीं पूरा पनना खत्म कीजिए तो मेरे उन दिनों में एक प्ले भी करना शुरू कर दिया था शीला भाटिया जी का तो I said यार मैं अगर टेस्ट में चला गया तो मेरी वो प्ले की रहसल चली जाएगी So I said मैं फाद को मैंने का जी मैं देख लिया है वो बहुत ही सुन्दर सुन्दर लोग आते हैं उसमें मैं कहां टिकूंगा उनके बीच में और वो पढ़ती भी अच्छा ही होंगी मेरे फादर ने एक बात कही यार तुम चले जाओ घर तो आने देंगे खर मैं अंदर गया और इनका हाँ चली कुछ फिर वो इपरदा लगा और अब आपका कैमरा है पहले तो आप पढ़िये कुछ तो टेली प्राम्टर नहीं होता था आपको पेज़ेज में होता था और वो पेज़ेज पहले भी ने दिया जाते थे पर मैंने क्योंकि कमर्शल्स करते करते मुझे पॉजस पे सेर उठाने की आदत हो गई थी भारत के प्रधान मंतरी ने कहा कि कल देश में ये होगा तो ने कहा यारी लड़का तो कमाल कर रहा कि मतलब पढ़ भी ठीक रहा है और जिस वक्त सर उठाना चाहिए उस पर सर भी उठा रहा है आदमी मैं जब निकल रहा हूँ तो एक लंबे से शक्स उनके पीछे तीन चार चमचों की तरह लोग चल रहे तो जाहर है वो पैनल में से निकले थे उनकी मुझे बीड़ी लोग उसका जो औरा था बंदे का वड़ा कमाल का था मेरे पास आए आखिर में तुमने ही पड़ा है जी मैं नहीं पड़ा अच्छा पड़ा है कहके चले गए एक दम सी लड़का आया अबे जानते हैं कौन थी यह मैं तो नहीं जानता लानत है तुम पे न्यूस के आडिशन देने आयो तुम देव की नंदन पांडे है ये एक रिपोर्ट बनती थी पेम हाउस ने यहां तक कह दिया कि अब मैडम जो भी रिपोर्ट बना आप दू दर्शन वाले मैडम के उपर जो भी रिपोर्ट बनाया करेंगे वाइस तो भी शामीन आरंग्स सो हर स्टेप के उपर मुझे एक रिकनिशन मिलती चली गई हम लोग जब न्यूस पढ़ते थे तो इस चीज का बड़ा ख्याल किया जाता था कि आप बहुत बड़ी एक जिम्मेदारी आप लेकर जा रहे हैं न्यूस पढ़ने में बड़ने में लोग एक ननली किट्थ वे ठावने में लोगने ट्रैंड जानना थाथा हैं लोगने एक वी एक रहे लांग्वेज वोट तो एक जो एक ऑंके अख़ादी वंपर क्रेड़िवलिटी होती थी वो कमाल की होती थी फिर ये भी होता हा कि कीजिये कल आ लेना है तो सारी सारी ब्रात बैठ कर हम लोग कश्पीर पॉलिसी पर पड़ रहे हैं कि कहीं हम लोग स्टूपिड ना लगें उसके सामने कि भाई आपको पता नहीं और आप इंट्रूव लेने आ गए हैं लोगों के लिए लगता होगा कि एक मेट्रू में वोईसी करता है आप यह नहीं सोचते कि आप सबने मेरी आवास को अमर कर दिया जब तक हुड़ा सीटी सेंटर का नाम हुड़ा सीटी सेंटर रहेगा राजीव चौक का नाम राजीव चौक रहेगा मेरे बच्चों के बच्चों के बच्चे भी कहेंगे यह हमारे दादा के दादा के दादा के दादा की वोईस है अब मैं मेट्रो स्टाइल में आपसे कुछ कहना चाहता हूं अगला स्टेशन आपकी मंचाही मंजिल है खुशियों के दर्वाजे चारों और से खुले रहेंगे यदि ये वीडियो आपको पसंद आया है तो लाइक कीजिए शेयर कीजिए कमेंट कीजिए थैंक यू झाल